Varadiyu Gujarat का बहुत ही पॉपुलर है, काठियावाड़ी रेसिपी है। जिस तरीके से उंधियो पॉपुलर है उतना ही ये काठियावाड़ में पॉपुलर है। बनाना बहुत ही यूनिक रेसिपी है और टेस्ट इतना गज़ब कि आप खुद सोचोगे कि आज से पहले आपको ये रेसिपी क्यों पता नहीं थी। चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। Varadiyu बनाने के लिए हमने छोटे वाले बैंगनों का इस्तेमाल किया है। करीब पाँच से छः बैंगन लिए हैं और साथ में लिए हैं टमाटर। भरवा टमाटर बनाएंगे, भरवा प्याज बनाएंगे और भरवा आलू भी बनाएंगे और साथ में हम मिर्चियाँ ले लेंगे। अब मेरे पास यही मिर्ची अवेलेबल थी, अदरवाइज़ छोटी मोटी वाली मिर्चें ली जाती हैं भरवा बनाने के लिए। तो ये सारी सब्जियों को हम स्टफ़ करके बनाएंगे। अब सब्जियां जो है मैंने अच्छे से पहले वॉश कर ली है। आलू को छिलके समेत बनाएंगे, टमाटर का ऊपर का जो हेड है उसे रिमूव कर देंगे और बीज का टमाटर के जो बीज हैं वो हम रिमूव कर लेंगे एक चम्मच से और बीच में करेंगे टमाटर की स्टफिंग। ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, अपने आप में ये एक अपनी ही खासियत लेके ये सब्ज़ी बनती है। और देखिए टमाटर का जो कैप है उसको हम टमाटर को स्टफिंग करने के बाद टूथपिक से सील कर देंगे। तो इस तरीके से स्टफ टमाटर इसी में हम बनाएंगे। कॉम्बिनेशन बनता है ये स्टफ सब्जियों का। और यहाँ पे जो बैंगन है उसके भी मैंने चीरे लगा के पानी में डाल के रख दिया। बैंगन को चेक कर लीजिए कोई कीड़ा तो नहीं। और जो मिर्चियाँ हैं उनको भी चीरा लगा के बीज निकाल लेंगे और आलू को भी स्टफिंग करने के लिए चीरे लगा देंगे। तो देखिए अच्छे से आलू को एकदम डीप चीरा लगाना है, दो टुकड़ों में काटना नहीं है अच्छे से। देखिए मैंने सारी की सारी सब्जियों में चीरे लगा के रख दिए, टमाटर के बीज निकाल दिए। अब हमें इनकी स्टफिंग बनानी है। तीन टेबलस्पून मैंने मूंगफली का तेल लिया है, ग्राउंडनट ऑयल, और इसे जब ये गर्म हो जाएगा तो इसमें एक कप बेसन डाल के अच्छे से बेसन को हम भून लेंगे। काफ़ी अच्छे से बेसन को भूनना होता है जब तक बेसन का अरोमा अच्छे से नहीं आ जाता। देखिए ब्राउन सा होने लग गया है बेसन। अब बेसन इस कलर का टेक्सचर का जब हो जाएगा, अच्छे से भुन जाएगा ब्राउन, लाइट ब्राउन कलर का, तो उसको हल्का सा ठंडा करेंगे। अब इसमें बाकी मसालों को मिला के स्टफिंग बनाएंगे। अब एक कढ़ाई में आधा कप मूंगफली लेंगे, उन्हें अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। मूंगफलियों को जितना अच्छा आप रोस्ट करेंगे उतना ही अच्छा उसका फ्लेवर आता है। आपको जलाना नहीं है। और रोस्ट करने के बाद ये ऑप्शनल है, आप उसका छिलका हटाना चाहते हैं। अगर अच्छे से रोस्ट है तो छिलका हट जाता है, लेकिन मैं बिना छिलके के बनाने वाली हूँ। उसके छिलके में काफ़ी न्यूट्रिएंट्स होते हैं। अब मिक्सी के जार में मूंगफली डाल दी हमने सेक कर, थोड़ी जब वो ठंडी हो जाएगी उसके बाद दो टेबलस्पून सौंफ का डाल दिया, आधा टीस्पून हमने इसमें काली मिर्ची डाल दी। ये सब्ज़ी करीब आराम से सात आठ लोगों के लिए बन रही है। पाँच से छः रेड चिलीज़ डाल दी, दो टेबलस्पून हमने क्रश करके गार्लिक डाल दिया और दो टीस्पून इसमें नमक डाल दिया। एक चम्मच इसमें लेमन जूस का डाल दिया है।
दो टेबलस्पून हमने इसके अंदर कोरिएंडर पाउडर का, एक चम्मच हल्दी पाउडर का डाला है और इसमें आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आधी चम्मच रोस्टेड क्यूमिन पाउडर, भुना जीरा पाउडर, आधी चम्मच हींग का पाउडर और इसमें दो हरी मिर्चों को चॉप करके डाल दिया या साबुत डाल सकते हैं। छः मैंने टेबलस्पून गाठिया क्रश करके, जो सेव होती है आप उसे क्रश करके डाल देंगे। एक चम्मच इसमें रेड चिली पाउडर का डाल और एक चम्मच इसमें हमने अदरक का पेस्ट डाल दिया है। अब इन सभी मसालों को हम अच्छे से इनका पेस्ट बना लेंगे, पाउडर बना लेंगे। देखिए ये पाउडर बनके रेडी हो चुका है और अब इस पाउडर की हम स्टफिंग बनाएंगे। तो देखिए ये जो पाउडर है इसमें मैंने दो टेबलस्पून पाउडर्ड शुगर डाल दिया है या चीनी आप नॉर्मल डाल सकते हैं। इसके अंदर टेस्ट को बैलेंस करता है, मसालों को बहुत ही गजब फ्लेवर आता है। अब जो बेसन हमने भून के रखा था ना, उसके अंदर हम ये मिक्सी का पाउडर मिला देंगे और इस पाउडर को अच्छे से मिलाने के बाद देखिए दोनों को कंबाइन कर लीजिए एकदम बराबर से, बिल्कुल हाथों से अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो ये जो मसाला है ये varadiyu का बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मसाला बनता है, इसी से सब्जियों में टेस्ट आता है। दो टेबलस्पून ना मैंने इसमें लेमन जूस और ऐड कर दिया है। सिक्स टेबलस्पून मैंने इसके अंदर डेसिकेटेड कोकोनट डाला है और नमक आप हिसाब से डाल दीजिए। एक चम्मच नमक मैंने इसमें डाला है, बाकी जब ग्रेवी बनेगी तो उसमें भी नमक ऐड होगा। तो ये मसाला बिल्कुल रेडी है। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। आप चाहें तो इससे घर में स्टफिंग वाली सब्जियां बना सकते हैं। अब जो टमाटर है देखिए उसमें अच्छे से इस मसाले को भर देंगे और भर के ऊपर से कैप लगा के टमाटर को भी ना टूथपिक लगा के सील कर देंगे इस तरीके से। भरवा टमाटर की मैं आपके साथ बहुत सारी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ आने वाले टाइम में। ये देखिए इस तरीके से टूथपिक लगा के सील कर दिया। अब ये जो सारे टमाटर हैं हमने भर दिए। इसी तरीके से जो बैंगन है उसको भी हम भर देंगे। अब जो सब्ज़ी की चॉइसेस हैं आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। आपके पास घर में जो भी सब्जियां हैं, जो भरवा सब्जियां बन सकती हैं वो आप ले सकते हैं इसके अंदर। तो आलू जो है वो भी हमने स्टफ़ कर लिया है। इसी तरीके से प्याज को भी स्टफ़ कर लेंगे। आलू भी स्टफिंग हो चुकी है, प्याज को भी देखिए हमने स्टफ़ कर दिया है। आप अपनी मर्ज़ी की सब्जियां भी इसमें चाहें तो ऐड कर सकते हैं। अगर ये अवेलेबल ना हो आप ड्रम स्टिक्स भी ले सकते हैं, स्टफिंग कर सकते हैं उसकी भी। तो मैंने अपने हिसाब से ये सब्जियां ले ली हैं, स्टफिंग कर दी है। चलिए अब इनको भाप लगाते हैं। अब ये हमने एक स्टीमर ले लिया। आप कोई कढ़ाई ले लीजिए, पानी लगा दीजिए उसके अंदर, उसे बॉईल कर दीजिए। ऊपर कोई भी जाली लगाकर उसमें हमने लिया स्टीम करने के लिए सूती कपड़ा। सूती कपड़े के ऊपर हमने जो ये मसाला था वो डाल दिया है स्टफिंग वाला। थोड़ा सा करीब एक कप स्टफिंग वाला मसाला ग्रेवी में डालने के लिए हम बचा लेंगे और बाकी जितना भी मसाला बचता है स्टफिंग करने के बाद वो हम इसमें डाल के उसे भी अच्छे से स्टीम कर लेंगे। तो करीब पाँच से सात मिनट ही स्टीम करना है। बहुत ज़्यादा स्टीम करने से सब्जियां जो हैं बहुत गिलगिली सी हो जाएंगी, तो हमें सात मिनट के लिए स्टीम करना है। बेसिकली जो आलू होता है उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, तो अगर सब्जियां कम स्टीम हुई भी होंगी तो भी ग्रेवी में आगे चल के पक ही जानी है। तो देखिए सब्जियां जो हैं स्टीम हो चुकी हैं, हम फोक से चेक कर लेंगे। देखिए आलू बराबर स्टीम हो गया है, इसका मतलब बाकी सब्जियां तो वैसे ही स्टीम हो चुकी होंगी, आलू में ही सबसे ज़्यादा टाइम लगता है। अब हमने करीब पाँच से छः किलो वाला एक पतीला लिया है, उसमें one fourth cup groundnut oil डाला है। ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं सब्ज़ी। एक चम्मच इसके अंदर राई डाली है और एक चम्मच डाला है जीरा। जीरा और राई को अच्छे से स्प्लटर होने देंगे। लाल मिर्ची, तेज़पत्ता, लौंग, काली मिर्ची और स्टार फूल डाल देंगे और सिनेमन स्टिक और करी लीव्स डाल देंगे, कसूरी मेथी डाल देंगे एक बड़ा चम्मच, तीन बड़े चम्मच जिंजर का पेस्ट, अदरक का पेस्ट जो मैंने आपको बनाना बताया था, और तीन टेबलस्पून क्रश किया हुआ गार्लिक का पेस्ट, दो टेबलस्पून हरी मिर्ची क्रश करी हुई। अब अगर जो लोग प्याज और लहसुन नहीं खाते हैं वो ये सारा खाना बिना प्याज और लहसुन के भी बनाएंगे तो उतना ही टेस्टी बनेगा। ऐसा नहीं है कि प्याज लहसुन डालने से ही खाना टेस्टी बनता है। अब इसमें दो प्याज को हमने कद्दूकस करके डाल के मिक्स कर दिया। अब जो प्याज है देखिए पक रहा है, यहाँ पे हमको प्याज को हल्का सा ब्राउन करना है। जब प्याज ब्राउन सा होने लगे तो उसमें एक से दो टमाटर चॉप करके डाल दिए, बीज निकाल के, और एक कप कुक टमाटो पेस्ट का डाल दिया है इसके अंदर। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। ये मैंने कैसे बनाया, सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करते जाएंगे, कंटिन्यूसली चलाते जाएंगे। ध्यान रहे कि बॉटम में स्टिक नहीं होना चाहिए। देखिए मसाला जो है ऑयल सेपरेट होने लगा है, that means पक गया है। अब इसमें डेढ़ चम्मच कोरिएंडर पाउडर, धनिए का पाउडर, आधी चम्मच हल्दी का डाला है इसमें मैंने, और आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर डाला है। ये सब्ज़ी बहुत ही कम स्पाइसी बनती है। आधी चम्मच हींग का डाला है और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप तेज़ स्पाइस खाना चाहते हैं तो आप ज़्यादा मिर्ची डाल देंगे। और दो टेबलस्पून डेसिकेटेड कोकोनट, एक चम्मच अमचूर का डाल दिया। इन्हें भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और one fourth cup red chilli paste डाला है। रेड चिली पेस्ट जितना आप तीखा करना चाहते हैं उस हिसाब से डाल सकते हैं। जितना मैंने डाला है उससे सब्ज़ी बहुत ज़्यादा तीखी नहीं हुई है, मीडियम तीखेपन से भी कमी है। जो लोग कम तीखा खाते हैं उनके लिए ये बिल्कुल परफेक्ट है, लेकिन जो लोग ज़्यादा खाते हैं वो थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। बारीक कटा हुआ हमने मुट्ठी भर धनिया डाल दिया है, उसे भी शुरुआत में डाल के थोड़ा सा पका लेंगे, जिससे धनिए के बहुत अच्छा धनिए का टेस्ट आ जाए। एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डाल के इसे भी भून लेंगे। देखिए सब्ज़ी में रंग बहुत ही अच्छा आता है कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर का। अब मैंने एक कप आपको बोला था ना मसाला बचाने के लिए, वही मसाला इसमें हमने ऐड कर दिया वर्दियों का एक कप के आसपास।
उसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आप अगर चाहें तो एक चम्मच देगी मिर्च डाल सकते हैं कश्मीरी लाल मिर्ची के साथ, अगर तीखापन ज़्यादा प्रेफर करते हैं तो। मेरी सब्जियों में तीखापन ज़्यादा नहीं होता है क्योंकि मैं कश्मीरी मिर्ची का इस्तेमाल ज़्यादा करती हूँ। अब मैंने इसके अंदर करीब तीन से चार कप पानी डाल दिया है क्योंकि बेसन बहुत सारा पानी अब्जॉर्ब करता है। हमें अच्छी सी एक थिक ग्रेवी बनानी है तो पानी इसमें ज़्यादा ही लगेगा। और ये जो टोस्ट होते हैं ना खाने वाले रस ब्रेड को जो रोस्ट करके बनते हैं, वो मैंने दो टोस्ट का पाउडर बना के डाल दिया है। या फिर आप चाहें तो दो ब्रेड को आप माइक्रोवेव कर लीजिए और उसका पाउडर बना के डाल दीजिए, या डायरेक्ट ब्रेड का पाउडर बना के डाल दीजिए, उससे ग्रेवी में थिकनेस आती है। अब इसके अंदर मैंने डाल दिया है बारीक कटा हुआ हरा वाला लहसुन। हरा लहसुन जो है ऑप्शनल है, अगर है तो ऐड कर दीजिए, अगर आपके पास नहीं है तो आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। अब इसे हम ढक के करीब सात से आठ मिनट ऑयल रिलीज़ होने तक पकाएंगे। बीच बीच में कंटिन्यूसली चलाते जाइए क्योंकि जब बेसन होता है ना उसकी टेंडेंसी होती है स्टिक होने की। तो देखिए कंटिन्यूसली चलाते जाइए। ढकने का मतलब ये है कि नज़र नहीं हटानी है आपको सब्ज़ी पे से। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, चेक करते जाइए, ग्रेवी को बीच बीच में टेस्ट करके अपने हिसाब से नमक एडजस्ट कर लीजिए। ये देखिए सब्जियों को सूती कपड़े में से निकाल दिया है। अब जो पाउडर, जो मसाला था, पहले मसाला ऐड कर लीजिए ग्रेवी के अंदर, उसके बाद हम इसके अंदर लास्ट में सब्जियां असेंबल करेंगे। देखिए कितनी गजब ग्रेवी बनी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी बनती है, देखते ही मुंह में पानी आ जाता है, इतनी टेस्टी बनी थी ये सब्ज़ी। अब थोड़ा सा पानी और ऐड करिए क्योंकि पानी जो है ना वो आपको शुरुआत में ही आप एडजस्ट कर सकते हैं। एक बार सब्जियां डलने के बाद आप ज़्यादा ग्रेवी को हिला नहीं पाएंगे, तो इसलिए पहले ही आप पानी की कंसिस्टेंसी जो है वो एकदम बराबर कर लीजिए, अच्छे से पका लीजिए। बेसन को जितना अच्छा आप ग्रेवी में पकाएंगे ना, ग्रेवी का टेस्ट उतना ही अच्छा आता है। एक मुट्ठी धनिया डाल दिया बारीक काट के, देख रहे हैं आप क्या रंगत आई है सब्ज़ी की। अच्छे से पकाते जाइए, पंद्रह से बीस मिनट अच्छे से आराम से लग जाते हैं, तब जाके सब्ज़ी टेस्टी बनती है। देखिए ज़रूरत पड़े तो पानी अपने हिसाब से ज़्यादा कर लीजिए। अच्छी सी थिक ग्रेवी बनानी है और उसके बाद ही इसमें सब्जियां असेंबल कीजिए, क्योंकि एक बार सब्ज़ी लगा दी आपने इसमें तो आप सब्जियों को ज़्यादा हिला नहीं पाएंगी, वो टूट सकती हैं, मैश हो सकती हैं। और सब्जियां चाहें तो आप थोड़ी सी कम पका के भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन मैंने अच्छे से पका लिया था। पहले ग्रेवी बना दी, उसके बाद इसमें सब्जियां अरेंज कर दी, ऊपर से धनिया मैंने इसके ऊपर गार्निश कर दिया। अब बस हल्के हाथों से सब्जियों को ग्रेवी के साथ मिक्स करेंगे और गर्मा गर्म इन सब्जियों को हम सर्व करेंगे। अब बहुत ज़्यादा आपको पकाने की ज़रूरत नहीं है, बस देखिए सब्जियां कोट हो चुकी हैं अच्छे से ग्रेवी के साथ। और जब आपको इन्हें खाना है तो आप उसे गर्मा गर्म सर्व करिए। थोड़ा सा मैंने गार्निश कर दिया हरे वाले लहसुन से और धनिए से। देखिए बिल्कुल वरदियो रेडी है।
सबका अपना अपना तरीका होता है वरदियो बनाने का। हर घर में अपनी एक अलग ही रेसिपी होती है। मेरी रेसिपी को मेरे तरीके से ट्राई करके देखिए, I am sure कि आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। आप खुद आके मुझे बताओगे कि आपको ये बहुत पसंद आई। तो कुछ अलग सी रेसिपी है, हटकर रेसिपी है, आपने शायद ऐसी रेसिपी कभी ट्राई नहीं करी होगी। वीडियो में अगर आपको मेहनत अच्छी लगी हो मेरी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और कमेंट करिए, मुझे मोटिवेट कर सकते हैं। और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो घर में ज़रूर ट्राई करिए, कमेंट्स द्वारा अपना एक्सपीरियंस शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर कीजिए और चैनल को प्रमोट होने में मदद करिए।